हेलो फ्रेंड्स, MPG Kitchen में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ अदौरी बड़ी की रेसिपी। उड़द दाल से बनाते हैं ना अदौरी बड़ी, उसी की रेसिपी आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो आप लोग इस रेसिपी को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और स्टेप बाय स्टेप देखिएगा। और वहाँ गांव में बना रहे हैं तो वहाँ बहुत ज़्यादा मक्खी रहता है गांव में, तो आप लोग इस चीज़ को इग्नोर कीजिएगा। तो चलिए बातों में लेट नहीं करते हैं और इसको बनाना शुरू करते हैं।
Urad dall को यहाँ पे रात में भिगा के रख दिए थे और सुबह मैं चेक कर रही हूँ तो देखिए इसका छिलका अच्छा से निकल गया है और हाथ से रगड़ लेंगे तो और बहुत अच्छे से निकल जाएगा। बिल्कुल इसका छिलका इसमें नहीं रखेंगे, साफ अच्छे से निकालेंगे। तो क्या किए हैं, सबसे पहले हाथ से रगड़े हैं, उसके बाद गोल गोल घुमाए हैं। गोल गोल घुमाने से छिलका रहता है ना निकला हुआ, वो इकट्ठा हो जाता है। उसके बाद धीरे धीरे हिलाते हुए इसका छिलका बाहर निकाल देंगे। इसी तरह करते जाएंगे, पानी डालते जाएंगे, थोड़ा सा रगड़ेंगे हाथ से, उसके बाद गोल गोल फिर से हाथ से घुमाते जाएंगे और इस धीरे धीरे बर्तन को हिलाते जाएंगे। जिस बर्तन में Urad dall रहेगा तो इसका छिलका निकल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए साबुत Urad dall भी रहता है तो उसको बाहर निकाल दीजिएगा। जितना Urad dall साबुत रहेगा सबको बाहर निकाल देंगे। तो देखिए साफ अच्छे से धो दिए हैं, थोड़ा एक दो कहीं पे दिख रहा है आप लोगों को तो इतना चल जाएगा, दो ही तीन है, ज़्यादा कुछ नहीं है। उसके बाद Urad dall को अच्छ-, निकाल लेंगे हाथों से और जार में डालते जाएंगे। पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, सिर्फ दाल को ही डाल के माहीन पीस लेंगे। और बिल्कुल माहीन पीसेंगे, थोड़ा सा भी दरदरा नहीं करेंगे। बड़ी बनाने के टाइम में ना कुछ बातें हैं जो ध्यान में रखनी पड़ती हैं। फिर उसके बाद देखिए आपका बड़ी कितना अच्छा से बनेगा। उसके बाद यहाँ सारे पीस लिए हैं। सारे पीस जाने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा था तो मैं दो भाग कर दी हूँ, जितना भाग निकलेगा उतना भाग कर दीजिएगा। उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके फेंटिएगा। तो उसके बाद इसको अच्छे से फेंट लेंगे। बिल्कुल अभी भी पानी नहीं डाले हैं और डालना भी नहीं है। कैसे करना है तो चलिए मैं बताती हूँ आप लोगों को। एक बाउल में पानी ले लिए हैं और हाथ को सीधा डुबा देंगे। पा-, यहाँ पे देखिए पानी हाथ में नहीं ले रही हूँ, सिर्फ डुबा रही हूँ। डुबाने के बाद फिर फेंटना चालू करूँगी। इसी तरह दो तीन बार मैं पानी से डुबाऊंगी, उसके बाद निकाल निकाल कर फेंटते जाऊंगी। तो इसमें क्या होता है, आपका बड़ी वाइट बनता है ना, किसी का बड़ी काला दिखता है, वो शिकायत बिल्कुल नहीं आएगा। जल्दी पक जाएगा, सफ़ेद दिखने लगेगा और जल्दी से फेंट के तैयार होगा। तो यहाँ फेंट लिए हैं और फेंटने के बाद जितना फेंटे हैं ना उसको पहले बना लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे कपड़ा बिछा दिए हैं, सफ़ेद कपड़े हैं तो सफ़ेद कपड़ा बिछा दिए, कोई भी कपड़ा बिछा सकते हो, मगर हाँ कलर उसमें बड़ी में ना लगे वैसे कपड़ा बिछाइएगा। एक बर्तन में पानी ले लिया है और थोड़ा सा दाल लेके उसमें डुबा रहे हैं तो देखिए ऊपर आ गए हैं ना। चेक करना चाहते हो ना तो वैसे भी चेक कर सकते हो, ऊपर में आ जाएगा तो समझ जाएगा अच्छा से फेंट के तैयार हो गया।
Urad dal का पीठी है ना उसको हाथ में लेते हुए गोल गोल करते जाएंगे, मुट्ठी बनाते जा रहे हैं ना, तो उसका ऊपर का देखिए कितना छोटा सा निकल रहा है। बस इसी तरह ऐसे निकालना है
और छोटा छोटा करके बनाते जाना है। जो कभी बड़ी नहीं बनाते हैं उनसे थोड़ा सा दिक्कत होगा, मगर आप लोग बनाते जाएंगे ना तो बस बनाते ही जाएंगे, मज़ा आता है इसको बनाने में। किसी से ना गोल गोल बड़ी नहीं बनता तो उन लोग बोलते हैं कि हमारे से गोल गोल नहीं बनता, तो आप लोग क्या कीजिएगा, सीधा ऐसे गोल गोल करते जाएगा, मुट्ठी बनाते जाएगा और ऊपर से इसे निकाल निकाल के रखते जाएगा। ऊपर के हिस्सा थोड़ा सा निकल जाता है तो हाथों से हल्का सा दबा दीजिएगा। उसके बाद रखते जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं पूरा बड़ी बना ली हूँ और धूप में रख दी हूँ सूखने के लिए। सूख गया है तो उसको यहाँ पे निकाल देते हैं। निकालने के बाद बस पका के खाना है, ऐसा नहीं है, निकालने के बाद थोड़ा धूप में और रखना है। तो सभी को निकालने के बाद यहाँ धूप में रख दिए हैं। छोटा छोटा है तो एक ही दिन धूप में रख दूंगी।
तो यहाँ पे अच्छा से सूख गया है, डिब्बा में भरने के लिए तैयार है। तो एक ले लेते हैं और तोड़ के देखते हैं तो कितना अच्छा से टूट रहा है। तो हाथों से टूट रहा है तो ज़्यादा पकाने की इसको ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा पानी डालेंगे और पका लेंगे, बहुत अच्छे से पकेगा और इसका टेस्ट देखिए बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को। तो कैसे लगी आप लोगों को मेरी यहाँ रेसिपी, आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।